गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, फिर से एक बार हाजिर हैं और आज क्या देखेंगे तो साइंस एंड टेक में आज हम लोग का टॉपिक है 5G technology. Clear है? और यह बीपीएससी मेन का जो एग्जाम होगा उसमें साइंस एंड टेक का एक भाग है जिसमें आपको दूरसंचार भी आते हैं। जब आप बीपीएससी का सिलेबस पढ़िएगा तो वो बहुत छोटा है, इसका मतलब यह नहीं है कि उतना ही है, वो बहुत ब्रॉड है। तो साइंस एंड टेक से अगर क्वेश्चन आएंगे तो साइंस एंड टेक बहुत बड़ा है, कुछ भी पूछ दे सकते हैं उससे संबंधित। तो हम लोग 5G तकनीक के बारे में जानेंगे और उसमें भारत की स्थिति के बारे में जानेंगे। तो शुरू करते हैं। वर्तमान सरकार के भारतीय दूरसंचार मंत्री ने यह घोषणा की है कि 5G तकनीक भारत में वर्ष 2020 तक अपनाए जाने की संभावना है। लेकिन यह संभावना तो अब धूमिल हो चुका है, वर्तमान में देख ही रहे हैं। इस परिप्रेक्ष्य में चर्चा कीजिए कि 5G तकनीक क्या है तथा इसकी विशेषताएं बताते हुए यह भी बताएं कि भारत में इसे लागू करने के विषय में क्या-क्या प्रमुख चुनौतियां हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन इतना बड़ा हो, क्वेश्चन एक लाइन का भी हो सकता है, तो वहाँ पर अपना दिमाग लगाना चाहिए। लेकिन आप अगर इसके बारे में कुछ डिटेल से जाने रहोगे तब ना लिख पाओगे। तो शुरू करते हैं। 5G तकनीक, जी मतलब क्या, वन जी टू जी इसका हम लोग बहुत सुनते थे, थ्री जी आया, फोर जी, अब फाइव जी आ रहा है। जी यानी जनरेशन और फाइव यानी पाँचवा, तो ये पाँचवीं पीढ़ी का बात है। यानी अभी भारत में फोर जी है, ये चौथी पीढ़ी है, दुनिया में फाइव जी आ रही है। लेकिन बात हो रही है कि भारत में फाइव जी बहुत तीव्र गति से आएगी, मतलब कि पूरी दुनिया में जब जहाँ फोर जी चल रहा था उस समय यहाँ भारत में थ्री जी भी ना था। लेकिन इस बार बात हो रहा है कि जब पूरी दुनिया में फाइव जी आएगा तो उसके ही एक दो साल के आगे पीछे भारत में भी आ जाएगा, क्योंकि वर्तमान समय में दक्षिण कोरिया में पूरे देश में और चीन के शंघाई आदि शहरों में फाइव जी का ट्रायल या उसका कहीं उपयोग शुरू हो चुका है। लेकिन भारत में अभी इस पर विचार हो रहा है। अच्छी बात है कि भारत सरकार जो ये विकास का जो गैप है उसको पाटने की कोशिश कर रही है। फाइव जी तकनीक एक तार रहित ब्रॉडबैंड सेवा होगी जो फोर जी तकनीक का उन्नत संस्करण है। फोर जी में जो आज हम लोग देखते हैं यूट्यूब चलता है, सारे वेबसाइट या डाउनलोडिंग अपलोडिंग का जो स्पीड है यह उससे लगभग सौ गुना तेज काम करेगी। यह इंटरनेट की दुनिया में बिना किसी, किसी क्षेत्रीय बाधा के अत्यंत तीव्र गति से ब्रॉडबैंड सेवा उपलब्ध कराने में सक्षम होगा। यानी इसमें लेटेंसी रेट जो होता है वह बहुत कम हो जाएगा। अब लेटेंसी रेट मतलब क्या, जैसे हम कोई वेबसाइट अगर सर्च करते हैं उसके लिए टाइप करेंगे और वह जो डाउनलोड होगा या जो फाइल हमारे सामने प्रस्तुत हो उसके बीच का जो वेटिंग समय होता है वह ख़त्म हो जाएगा। अब एक बड़ी से बड़ी मूवी हम लोग सेकेंडों में डाउनलोड कर लेंगे। यह दूरसंचार के क्षेत्र में एक बड़ी क्रांति होगी, खासकर भारत जैसे देशों के लिए जहां इंटरनेट स्पीड बहुत कम है। दुनिया की सबसे बड़ी फोर जी उपलब्धता में से एक होने के बावजूद भारत में फोर जी की गति बहुत कम है तथा इंटरनेट स्पीड के मामले में भारत का स्थान से सिक्सटी सेवन है इंटरनेट और ब्रॉडबैंड के मामले में। और मोबाइल जो इंटरनेट हम लोग इस्तेमाल करते हैं इसके मामले में भारत का स्थान पूरी दुनिया में एक सौ नौवां स्थान है स्पीड के मामले में। इसलिए भारत जैसे देशों में दूरसंचार क्रांति की बड़ी आवश्यकता है।
और यह समय की मांग भी है। लेकिन दुख की बात है कि भारत में तो कोई खोज होने से रहा। 5G तकनीक की कुछ विशेषताएं हैं, जैसे यह इंटरनेट उपयोगकर्ताओं को 4G की तुलना में अत्यंत तीव्र गति से इंटरनेट स्पीड उपलब्ध कराने में सक्षम होगा। यह अत्यंत विश्वसनीय होगा, रिलायबल होगा। मोबाइल संयोजन की दुनिया में यह उच्च आवृत्ति सेवा प्रदान करेगा। इसके इस्तेमाल से सर्चिंग 4G की तुलना में 10 गुना हो जाएगी तथा अर्थात सर्च टाइम 10 गुना कम हो जाएगा। यह 4G से भी 20 गुना अधिक तीव्रता प्रदान करने में सक्षम होगा। इसके अलावा यह व्यापक स्तर पर एक दूसरे से आपस में जुड़े यंत्रों को भी समर्थन प्रदान करेगा। यानी जब फाइव जी आएगा तो क्या होगा, अभी जो हम लोग सुनते हैं कि बिन ड्राइवरलेस कार की बात हो रही है, डॉक्टर कहीं और बैठा हुआ है और रोबोट ऑपरेशन कहीं और से कर देंगे। बहुत तरह के काम है जो मानव घर, कृषि किसान घर पर बैठा हुआ है और उस उसका एग्रीकल्चर, उसका डेयरी, उसका पोल्ट्री, उसके सारे इक्विपमेंट उससे जुड़े हुए हैं। जब वो जो चाहेगा उसके मन मुनाफिक ही काम करेगा। एक कंप्यूटर है जिसको समय समय पर सारी जानकारी बताएगा और किसान सही समय पर सही कार्य मशीनों के साथ कर पाएगा। तो जो भी कार्य होगा, अगर जब 5G technology आ जाएगी तो वह बहुत आसान हो जाएगा और वह जो पहले से थ्योरेटिकल था अब वह प्रैक्टिकल सामने में आ जाएगा। हर कोई देखने लगा, हर कोई के पास देश में ड्रोन होगा, वो ड्रोन से अपना निगरानी कर सकता है, सर्विलांस कर सकता है, जो चाहे वो कम कर सकता है। भारत बहुत यहाँ यहाँ तक के सारे लोग जो 5G का इस्तेमाल करेंगे, बहुत ही अधिक टेक्नोलॉजी का विकास होगा और अधिक से अधिक लोग सक्षम हो जाएंगे, गति बहुत तीव्र हो जाएगी। भारत में इसे लागू करने के लिए राष्ट्रीय स्पेक्ट्रम पॉलिसी और विनियमन में कुछ चुनौतियां भी हैं। भारत है तो भारत में तो चुनौतियां होंगी ही। जैसे देखिए, भारतीय दूरसंचार उपयोगकर्ताओं के पास अंतर्राष्ट्रीय स्तर के ऑपरेशंस की तुलना में स्पेक्ट्रम की उपलब्धता बहुत कम है। कम स्पेक्ट्रम के कारण भारत में ऑपरेशन की लागत में वृद्धि हो जाती है। राष्ट्रीय स्पेक्ट्रम पॉलिसी में स्पेक्ट्रम साझा करने के विषय में कोई स्पष्ट प्रावधान भी तो नहीं है, इसका कोई उल्लेख नहीं है। यहाँ तक कि कई सेवा प्रदाता तो ऐसे भी हैं जो अभी तक अपनी पूर्व प्रौद्योगिकी में किए गए निवेश की ही भरपाई न कर पाए हैं। जैसे एयरटेल, जियो, आइडिया, वोडाफोन, ये सब क्या है, जितना ही लोग निवेश कर किए हुए थे उतना तो अब तक इन लोगों को निकला पैसा भी अब अब वापस ना आ पाया है, ताकि वो फिर अब फोर जी छोड़ कर फाइव जी में निवेश कर पाए। भारत में कई सेवा प्रदाता ऐसे भी हैं जो अब कर्ज में डूब गए हैं। इसी के कारण है कि आइडिया वोडाफोन का मर्जर हो गया, एयरटेल का हाल देख रहे हैं। सरकार का लाखों करोड़ों हजारों करोड़ रुपया बकाया है, सरकार मांगेगी और आज मांग ले सरकार पैसा, ये सब कंपनियां बंद हो जाएंगी, जिसमें सिर्फ और सिर्फ जियो कंपनी बचेगा। ये सब बहुत सारी बातें हैं, समस्या है। भारत में इसे लागू करने के लिए कुछ प्रावधान अपनाए जाने चाहिए, इनका विचार है। जैसे देखिए, स्पेक्ट्रम के लिए उन्नत लाइसेंसिंग व्यवस्था करनी चाहिए, नहीं तो फोर टू जी में जो घोटाला हुआ था वही घोटाला हो जाए। स्पेक्ट्रम साझा करने के लिए बेहतर तंत्र का निर्माण करना चाहिए। स्पेक्ट्रम के लिए निर्धारित की गई कीमतों में कमी करना भी इसकी राह आसान करेगी। ऋणी सेवा प्रदाताओं के लिए प्रोत्साहन राशि की भी व्यवस्था की जाए, यानी सरकार पैसा दे इन लोगों को कि आओ भाई लगाओ पैसा, खर्चा करो, सरकार है आपके पास, सरकार आपको बेल आउट पैकेज दे, यानी सरकार आपको फेल ना होने देगी। अगर आपको घाटा लगेगा तो सरकार उसकी भरपाई करेगी। जैसे उड़े देश का आम नागरिक में सरकार कर रही है अभी। डिस्कॉम इंश्योरेंस योज, डिस्कॉम योजना है जिसमें जो ट्रांसमिशन लाइन की जो कंपनियां हैं जो बिजली का डिस्ट्रीब्यूट करती है उनको सरकार पैसा देती है। किसानों को भावांतर भरपाई योजना के तहत बहुत जगह पर पैसा मिल रहा है। वही बात उसी तरह की अगर टेलीकॉम इंडस्ट्री में भी सरकार को पैसा देना चाहिए। इंटरनेट उपयोगकर्ता की दृष्टि से भारत विश्व में तीसरा और इंटरनेट बाजार की दृष्टि से दूसरा प्रमुख देश है। अतः भारत में 5G तकनीक के लागू हो जाने से न केवल उपयोगकर्ताओं को ही सहजता होगी बल्कि इससे इंटरनेट संबंधी समस्याओं जैसे सर्चिंग में देरी आदि से भी छुटकारा मिल सकेगा। यह तकनीक लागत को भी कम करने में सहायक होगी। और जो भी कोई नई तकनीक आती है वो पहले वाली से तो अच्छी होती है तब ना वह एडवांस है। अतः इन्हीं सब बातों के साथ है आज का हम लोग का टॉपिक समाप्त होता है। इसके बाद अब हम लोग मिलेंगे तो अगली बार पढ़ेंगे जेनरिक दवाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी। ये जेनरिक दवा आजकल बहुत हाईलाइटेड है। कौन? जो हमारी पूरी दुनिया में बहुत सारे मीडिया दिखाते हैं कि रामबाण दवा है, क्या नाम है उसका, तो अगली बार हम लोग उसके बारे में पढ़ेंगे, वो भी जेनरिक दवा ही है। और जेनरिक दवाओं पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखेंगे कि क्या है मैटर और इसमें विवाद क्या होता है, और भारत में इसकी सीमाओं और चुनौतियों का भी वर्णन करेंगे। क्लियर है? तो ये अगले वीडियो में, तब तक धन्यवाद। आशा करते हैं कि अच्छा लगे, जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। Bye bye.